हाय एवरीवन, स्वागत है आपके अपने चैनल सरकारी नौकरी में। छत्तीस पाँच सौ नब्बे का जैसे ही Counselling हुआ, अभ्यर्थियों को लगा कि मेरा तो काम हो गया, लेकिन जब तक आपको पता ही है नियुक्ति पत्र नहीं मिल जाता, जबकि पाँच दिसंबर को मिलना था, तब तक आप बिल्कुल ना समझिए कि काम पक्का हो गया है। और वहीं अगर आप जाकर के कार्यभार ग्रहण कर लेते हैं बीएससी ऑफिस में, तो जान लीजिए सब कुछ निपट गया है। और जिन लोगों का विद्यालय आवंटन हो गया, विद्यालय पर जाकर के उन्होंने एक बार हाजिरी लगा दी, तब आप 101% कंफर्म मानिए कि हाँ आप टीचर बनी गए हैं। तो कहीं ना कहीं अड़चन लगा देते हैं। देखिए, Counselling हुआ, गोंडा जिला का मामला है, इसमें 200 से अधिक अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र देने से रोक दिया गया, जबकि 4 दिसंबर द्वारा शासनादेश जारी किया गया था। मैंने वीडियो भी डाला था कि तमाम अभ्यर्थियों के जो भी खामियां हैं उनके डिटेल्स में, उनके एकेडमिक सर्टिफिकेट्स वगैरह में, उनको दूर करते हुए अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र निर्गत किया जाए, लेकिन ऐसा नहीं किया गया। साथ ही अभ्यर्थियों ने धरना प्रदर्शन वहीं करना शुरू कर दिया। महिलाओं ने भी जोर से धरना प्रदर्शन चालू किया, काफ़ी नारे भी लगाए। अभी आप वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा। फिलहाल इन लोगों को भी एक मौका दिया गया है 9, 10, 11 तारीख को जो Counselling होने वाली है, सभी अभ्यर्थियों का जिनका अभिलेख में किसी तरह की कोई विसंगति थी अथवा वे अभ्यर्थी जिनकी Counselling छूट गई थी, फर्स्ट वाली या सेकेंड वाली, उनको भी मौका जिसमें दिया जा रहा है। तो 12 दिसंबर को नियुक्ति पत्र फिलहाल मिल जाएगा, लेकिन अभ्यर्थियों को यह कह के बाहर कर देना कि आपके डॉक्यूमेंट्स में ये सब प्रॉब्लम्स है, जबकि शासनादेश जारी हो चुका था 4 तारीख को, और अगर उनको नियुक्ति प्रक्रिया में 5 तारीख को शामिल किया जा रहा है, वो शासनादेश दिखा रहे हैं, फिर भी नियुक्ति पत्र क्यों नहीं दिया जा रहा है? शासन की बात को शासन के लोग क्यों नहीं मान रहे हैं? सबसे बड़ी बात तो यहाँ पर आकर के रुक जाती है। बात ये नहीं है कि 5 दिसंबर को नियुक्ति पत्र नहीं मिला तो 12 को तो मिल के रहेगा, ये तो बात सही है, लेकिन आखिर रोके क्यों, जब शासनादेश शासन के लोगों के लिए जारी किया गया है कि शासन के लोग इसको ध्यान दें और अभ्यर्थियों को समुचित लाभ जो भी इससे मिल पाए दिया जाए। तो ऐसे में 4 दिसंबर को जब शासनादेश जारी होता है, 5 दिसंबर को जिम्मेदार अपने पास नहीं रखते हैं, अभ्यर्थी मोबाइल में, प्रिंट आउट में, पेपरों में दिखाते हैं, फिर भी ये जिम्मेदार आखिर कहाँ पर किस तरह से बुद्धि अपना बेच दिए हैं कि इन लोगों को नियुक्ति पत्र नहीं देते हैं। काफ़ी ये शर्मनाक बात है। उन तमाम जिम्मेदारों के लिए इनके ऊपर कार्रवाई जरूर होना चाहिए, क्योंकि आदमी जो शुरू से मन में सोच के गया है कि आज नियुक्ति पत्र मिलेगा और मात्र इसलिए नियुक्ति पत्र रोक दिया जाए कि उनकी कुछ विसंगतियां हैं, और विसंगतियों का भी जब एक हल निकल जाए तुरंत, उसके पहले ही, उसके बाद भी अगर रोका जाए तो काफ़ी बुरी बात है। तो फिलहाल 200 से अधिक अभ्यर्थियों को रोक दिया गया। मैं अभी को आपको लिस्ट दिखाऊंगा कि क्या-क्या उनके डॉक्यूमेंट्स में प्रॉब्लम थे। तो यहाँ आप देख सकते हैं कैंडिडेट्स का ये लिस्ट है। यहाँ पे आकांक्षा तिवारी का देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है कि इंटरमीडिएट अंक पत्र में माता के नाम में तिवारी नहीं लगा है। अरे भाई, नहीं तिवारी लगा है, पिता के नाम पर लगा है ना।
तो इस तरह की छोटी छोटी बातें ले करके ये इशू बना देते हैं, जबकि मौका दिया जाना चाहिए और इनको मौका दिया भी गया है शासनादेश द्वारा। फिर अगले कैंडिडेट हैं प्राची श्रीवास्तव, इनका है इंटर अंकपत्र क्रमांक में भिन्नता है। जो भी है, भिन्नता हो, जो भी है, आप जो और भी डिटेल्स है उसको भी मैच करिए। ये नहीं कि एक अंक पकड़ के बैठ गए बस उसी के भरोसे रह गए। और भी अंक देखिए, और भी वेरिफिकेशन हो सकते हैं, पूर्णांक हो सकता है, प्राप्तांक हो सकता है, रोल नंबर हो सकता है। ऐसा नहीं बस एक अंक पकड़ के बैठ गए, नहीं हम इसी में नहीं होने देंगे, हम तो ऐसा तरकीब लगाएंगे बस होने नहीं देंगे। बस यही Counselling में ऐसे लोगों को बैठाया जाता है, जबकि काफ़ी निंदनीय है, ऐसे लोगों को बाहर करना चाहिए। वहीं सौम्या त्रिपाठी हैं, इंटरमीडिएट प्रमाण पत्र क्रमांक आवेदन पत्र में गलत अंकित हैं, इनका शपथ पत्र संलग्न है। देखिए जो लोग नोटरी लेके गए हैं सब डिटेल्स आगे लिखा हुआ है, नोटरी वालों को शायद विशेष प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। शासनादेश जारी हो गया अब तो किसी को नहीं प्रॉब्लम होगा, लेकिन नोटरी वालों को बिल्कुल प्रॉब्लम नहीं होगा। तो थोड़ी भी आपके डॉक्यूमेंट्स में कोई प्रॉब्लम है तो आप नोटरी ज़रूर लेके जाएं, ज़रूर उससे आपका एक पक्ष मजबूत रहेगा। अगले कैंडिडेट हैं, इनके पिता का नाम हाई स्कूल में अनिल राय है, जबकि अन्य अभिलेख में अनिल कुमार राय है। अब देखिए अनिल राय अनिल कुमार राय में आखिर क्या कर लेंगे ये, ऐसा क्या हो जाएगा कि अनिल कुमार राय रहेगा तो इनको नियुक्ति मिल जाएगा मध्य प्रदेश में, आ, अनिल राय है तो उत्तर प्रदेश में ले ले रहे हैं। अरे भाई ऐसी कोई सी बात नहीं है, इनके डॉक्यूमेंट्स में अगर ऐसा है, ऐसा किसी न किसी लिप की त्रुटि की वजह से हो जाता है, तो छोटी छोटी बातों को लेकर के जब इशू बनाते हैं तो अभ्यर्थी वहीं परेशान हो जाते हैं। वो तो इतना झेल के आओ, दो से दो से तीन साल वैकेंसी लग जा रही है, उसके बाद आकर के ये नौटंकी अपना शुरू कर देते हैं। वहीं बात करें आगे के क्रम में तो एक कैंडिडेट हैं तो उनका बीएससी का प्रमाण पत्र डिग्री नहीं है, इस आशय का शपथ पत्र है। चलिए शपथ पत्र है, इनको कोई इशू नहीं आएगा, लेकिन आपका शपथ पत्र नहीं लगाए हुए हैं और बीएससी का प्रमाण पत्र भी नहीं है तो आप प्रोविजनल लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। नेक्स्ट कैंडिडेट का आप देख सकते हैं रोल नंबर में भिन्नता है, आ, कुछ इसमें प्रॉब्लम्स हो गई हैं, देख सकते हैं टू सिक्स फोर टू और एट टू, एट टू की जगह यहाँ एट फाइव हो गया है। अब बताइए एट टू जगह एट फाइव हो गया, ठीक है कोई बात नहीं, रोल नंबर चेंज हो रहा है, लेकिन जो प्रमाण पत्र संख्या भी उसमें नंबर भरने को आया था उसको भी तो देखिए, रोल नंबर का बस एक से दो अंक पकड़ लिए, बस वहीं बैठ जा रहा है। कमियां ढूंढ रहे हैं केवल कि कहाँ है तो कमी इनका दिख रहा है। तो ऐसे तमाम कमियां हैं, आप देख सकते हैं। पिता के नाम में स्पेलिंग है, शपथ पत्र संलग्न है, तो सब कुछ सही है। माता के नाम में भिन्नता, पिता के नाम में भिन्नता, ये सारी चीज़ें, पिता के नाम में भिन्नता, स्नातक का अंक पत्र हस्तलिखित है। हस्तलिखित आप समझ सकते हैं, जिन लोगों की रिजल्ट्स जो होते हैं तुरंत नहीं आ पाते हैं, वो लोग क्या करते हैं, हस्तलिखित मतलब वहाँ के जो कर्मचारी रहते हैं, जो बाबू वगैरह रहते हैं, क्लर्क वगैरह, वो लिख देते हैं, हाथ से भी चल जाता है। फिलहाल वो बाद में जब आता है वो मैनुअल उसे बोलते हैं, बाद में प्रिंट उसका निकल जाता है, वो भी उतना ही वैलिड है, लेकिन पिता के नाम में भिन्नता के नाते रोका गया है। तो जिनके भी अंकपत्र, प्रमाण पत्र, खासकर अंकपत्र जो होते हैं हस्तलिखित हैं, तो आपको कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। आप बिल्कुल जाएँ, आप नोटरी लेके जाएँ कि मैं इसे बाद में प्रिंट करवा लूँगा, कोई भी आपको रोक नहीं पाएगा।
हाई स्कूल के अंक प्रमाण पत्र में पिता के नाम में त्रिपाठी नहीं लगा है, जबकि अन्य सभी जगह लगा है। देखिए क्या क्या इशू ये बनाते हैं। नौकरी पापा को करना है, त्रिपाठी को करना है या कैंडिडेट को करना है? तो कैंडिडेट को कराइए। पापा के नाम में त्रिपाठी है कि नहीं, त्रिपाठी में ठ में मात्रा लगा है कि नहीं, एक एक चीज़ों को इतना केयर करते हैं। ये तो उन जिम्मेदारों के ऊपर होना चाहिए, पता करना चाहिए हाई स्कूल का उस समय मान लीजिए 2006 का ये मार्कशीट है तो 2006 में कौन सा क्लर्क था उसके ऊपर कार्रवाई करेंगे कि उठा करके बच्चों के ऊपर करेंगे? बच्चों ने थोड़ी बैठ के मार्कशीट छापा हुआ है। तो 2008 का अभ्यर्थी है, 2008 में इंटर उसने किया हुआ है और उसके फादर के नेम में स्पेलिंग में ए छूट गया है, ए छूट गया है तो 2008 में कौन सा क्लर्क था, कौन सा जिम्मेदार था, उसके ऊपर कार्रवाई करिए, उसकी सैलरी काटिए कि कैंडिडेट का बैठ करके नियुक्ति पत्र रोकेंगे, इतना मन बढ़ गया है। तो इस तरह से मनबड़ हो जाते हैं और एक शासनादेश को भी नहीं मानते। तो तमाम तरह की डिटेल्स आप देख सकते हैं। शायद आप उनके अभ्यर्थियों के स्थान पे हों तो आपको भी उतना ही बुरा लगेगा जितना अन्य अभ्यर्थियों को लगता है। ये सभी अभ्यर्थियों के उससे डिटेल्स हैं, क्यों रोका गया है इनको, बहुत सारी इसमें चीज़ें हैं। शायद कुछ अभ्यर्थियों का इसमें नाम होगा जो वीडियो में आप देख पा रहे हैं। तो इन अभ्यर्थियों को एक किसी तरह की रोक नहीं लगनी चाहिए हमारे अनुसार। आप क्या कहते हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। क्या अभ्यर्थियों का इसमें कोई गलती है? अभ्यर्थियों ने क्या मार्कशीट छापा हुआ है? क्या अभ्यर्थियों को ये हक, ये पावर दिया गया है कि आप अपने मार्कशीट में कुछ भी चीज़ों को परिवर्तित कर सकते हैं या करा सकते हैं? तो इस चीज़ों को लेकर के अभ्यर्थियों को बाहर रख देना, नियुक्ति पत्र जारी नहीं करना एक तरह से मानसिक उत्पीड़न है। मानसिक उत्पीड़न का इनके ऊपर केस ज़रूर होना चाहिए। ये मानसिक उत्पीड़न किस तरह अभ्यर्थियों के साथ कर रहे हैं। तो ये सारे डिटेल्स हैं जो अभ्यर्थियों के साथ घटित हुए हैं। अभ्यर्थी बहुत परेशान है। देख सकते हैं यहाँ पे 248 क्रमांक देख सकते हैं अभ्यर्थियों का, 200 से ऊपर के अभ्यर्थी हैं। यहाँ आप देख सकते हैं लिखा हुआ है स्नातक के अंक 1120 हैं, परंतु 1122 अंकित हो गया है। उक्त का आशय शपथ पत्र जो है संलग्न है। तो शासनादेश में पहले ही कह दिया गया है अगर आप कम नंबर पाए हुए हैं, अगर अधिक भर दिए हैं तो आपको रोक दिया जाएगा। यानी कि एक तरह से इनका ये अर्जुन कन्नौजिया जी हैं, इनको शायद रोक दिया जाएगा, शायद इनको नियुक्ति प्रक्रिया में शामिल न किया जाए। तो ये तत्काल हाईकोर्ट पहुंचे शासनादेश लेकर के कि कैसे ऐसा हो सकता है, एक दो नंबर से क्या इनको मेरिट। देखिए जो आ, कम से अधिक नंबर भर दिए हैं उनके लिए हम बता दें, मान लीजिए ये भरे हुए हैं 1120 नंबर, ठीक है, इनके सर्टिफिकेट में है, और इन्होंने फॉर्म अप्लाई करते समय 1122 भर दिया, ठीक है, इसको आप देखिए। तो ऐसे अभ्यर्थियों का अगर नियुक्ति पत्र नहीं दिया जाता है तो हमारी तरफ से राय है, आप बिल्कुल सटीक राय है, आप कोर्ट में इस बात को जाकर कहेंगे, निश्चित ही आपको नियुक्ति पत्र जरूर दिया जाएगा। आप जाके बोलिए, आप पहले उसको देख के जाइए, ये दो नंबर का डिफरेंस है, आप दो नंबर को निकाल दीजिए, इस दो नंबर को घटाने के बाद अगर आप मेरिट में आ रहे हैं तो आपको नियुक्ति पत्र देने से कोई रोक नहीं सकता। आप कोर्ट जाइए, बताइए अपने वकील से कि ये दो नंबर निकाल दिया जाए मेरा और हमको नियुक्ति पत्र के मेरिट में देखा जाए नियुक्ति पत्र देने लायक है कि नहीं लायक है। अगर हम मेरिट में आ रहे हैं तो हमें दिया जाए, नहीं आ रहे हैं तो आगे कुछ और भी विचार बनाया जाएगा, अपने वकील से आप बात कर सकते हैं। तो ऐसे लोग जो लोग अधिक अंक भर दिए हैं, ऐसे लोगों के लिए एक राय है, एक उपाय है, ये वो कर सकते हैं, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। हैं फिलहाल शासनादेश में पहले ही कह दिया गया है कि अगर आप नंबर बढ़ा के रखते हैं, यदि आप अपना पूर्णांक घटा देते हैं तो ऐसे में आपको बाहर कर दिया जाएगा। तो फिलहाल पूर्णांक की बात नहीं करते, अगर नंबर एक, दो नंबर, चार नंबर इधर उधर कर दिए हैं, अगर उसको निकालने के बाद फिर भी अगर आप मेरिट में आते हैं उस नंबर को कम करने के बाद, तब आपका सिलेक्शन पक्का है, आप बिल्कुल वैलिड है अपनी जगह पे। तो जिन भी अभ्यर्थी का ये अर्जुन कन्नौजिया जी हैं, अगर आप वीडियो आप देख रहे हैं या आपके जानकार में किसी तक बात पहुंच रही है, दो सौ तिरालीस नंबर पे है, लास्ट में 97 है, तो किसी भी कैंडिडेट का हमने ऐसे एट रैंडम उठाया हुआ है, रैंडमली किसी अन्य कैंडिडेट के साथ भी ऐसा हुआ हो तो आपको अगर नियुक्ति पत्र देने से रोका जा रहा है, आप सीधे कोर्ट जाइए। सबसे पहले तो आप देख लीजिए आपका ये नंबर माइनस करने से आप Counselling प्रक्रिया में शामिल हो सकते हैं अथवा नहीं, गुणांक में आ रहे हैं या नहीं। अगर आप आ रहे हैं तो आपको नियुक्ति पत्र जरूर मिलेगा। तो ये वो सभी अभ्यर्थी थे गोंडा के जो धरना प्रदर्शन भी कर रहे हैं, आप वीडियो में भी आगे देखेंगे। फिलहाल अभी के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।
नियुक्ति पत्र जारी करो, जारी करो, जारी करो। नियुक्ति पत्र जारी करो, जारी करो, जारी करो। नियुक्ति पत्र जारी करो, जारी करो, जारी करो। बीएसए गोंडा हाय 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 हाय। बीएसए गोंडा हाय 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 हाय। बीएसए गोंडा बाहर आओ।